आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में हम सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो कि पिछले वर्ष यूपीपी री एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं। यह जो आपका टॉपिक है वह प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वेरी ही इम्पोर्टेंट है। तो यदि आप चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। पहला आपका प्रश्न है, मधुमक्खी पालन का संबंध है। मधुमक्खी पालन का संबंध है पिसीकल्चर से, एपीकल्चर से, हार्टिकल्चर से या सेरीकल्चर से। तो सही आपका उत्तर होगा एपीकल्चर से। दूसरा आपका प्रश्न है, घाव के अध्ययन को क्या कहते हैं? घाव के अध्ययन को क्या कहते हैं? कालोलॉजी, ट्रोमेटोलॉजी, डर्मेटोलॉजी या ओकोलॉजी घाव के अध्ययन को कहते हैं। तो सही आपका होगा उत्तर ट्रोमेटोलॉजी घाव के अध्ययन को कहा जाता है। अगला आपका प्रश्न है, सेरीकल्चर किससे संबंधित विज्ञान की शाखा है? सेरीकल्चर किससे संबंधित विज्ञान की शाखा है? मछली पालन, रेशम कीट पालन, मधुमक्खी पालन या मुर्गी पालन। तीसरा प्रश्न आपका है, तो सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, रेशम कीट पालन। अगला आपका प्रश्न है, मानसून शब्द लिया गया है। मानसून शब्द लिया गया है संस्कृत भाषा से, उर्दू भाषा से, फारसी भाषा से या अरबी भाषा से। तो सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, अरबी भाषा के मौसमी से मानसून शब्द की उत्पत्ति होती है। अगला आपका प्रश्न है, आर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? आर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? पक्षी, मछली, स्तनधारी या चमगादड़। पांचवा आपका प्रश्न है, तो सही उत्तर होगा पक्षी। अगला प्रश्न है, भारत में योजना आयोग कब स्थापित किया गया था? भारत में योजना आयोग कब स्थापित किया? उन्नीस सौ पचपन, पचास या उन्नीस सौ इक्यावन या उन्नीस सौ उनचास। तो सही आपका उत्तर होगा उन्नीस सौ पचास में। अब योजना आयोग का नाम नीति आयोग हो गया है, जिसके जो अध्यक्ष होते हैं वह उस देश के वर्तमान प्रधानमंत्री होते हैं। अगला आपका क्वेश्चन है, जंतु की बाह्य आकृति एवं बाह्य संरचना के अध्ययन को कहते हैं इक्थियोलॉजी, फिजियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी या मार्फोलॉजी। सातवां प्रश्न है, सही उत्तर होगा मार्फोलॉजी। अगला प्रश्न है, कीटों का अध्ययन करने वाली शाखा को क्या कहा जाता है? यूजेनिक्स, इंटेमोलॉजी, इक्थियोलॉजी या मैमोलॉजी। कीटों का अध्ययन करने वाली शाखा को कहा जाता है, तो सही आपका उत्तर होगा इंटेमोलॉजी। अगला प्रश्न है, वंशागत के नियमों के अध्ययन को कहते क्या कहा जाता है? वंशागत के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? साइकोलॉजी, कोशिका विज्ञान, आनुवांशिकी या पारिस्थितिकी। सही उत्तर होगा आनुवांशिकी। अगला प्रश्न है, स्नायु तंत्र का अध्ययन करने वाली शाखा को कहते हैं। स्नायु तंत्र का अध्ययन करने वाली शाखा को कहते हैं मैस्टोलॉजी, गायनेकोलॉजी, न्यूरोलॉजी या साइंटोलॉजी। दसवां आपका प्रश्न है, सही उत्तर होगा न्यूरोलॉजी। अगला है, छटाई एक आवश्यक हिस्सा है। छटाई एक आवश्यक हिस्सा है तंबाकू की खेती का, चाय की खेती का, आलू की खेती का या कॉफ़ी की खेती का। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, चाय की खेती का। अगला आपका प्रश्न है, रक्त का थक्का, रक्त का थक्का जमाने में उपयोगी विटामिन कौन सी है? Vitamin E, vitamin B twelve, vitamin K या विटामिन डी। तो सही आपका उत्तर होगा विटामिन के। अगला आपका प्रश्न है, कैंसर का अध्ययन कहलाता है। कैंसर का अध्ययन कहलाता है ऑन्कोलॉजी, साइनोलॉजी, सीरोलॉजी या हिस्टोलॉजी। कैंसर का अध्ययन कहलाता है, सही उत्तर होगा ऑन्कोलॉजी। अगला आपका प्रश्न है, जंतु और उसके आसपास के, जंतु और उसके आसपास के वातावरण से संबंधित अध्ययन को कहते हैं भौतिकी, पारिस्थितिकी, अनुवांशिकी या परिविज्ञान। सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, पारिस्थितिकी। अगला है पंद्रहवां प्रश्न, ऊतकों की रचना के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को कहते हैं। ऊतकों की रचना के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को कहते हैं एनाटॉमी, ऑन्कोलॉजी, हिस्टोलॉजी या साइंटोलॉजी। पंद्रहवां प्रश्न, सही उत्तर आपका होगा हिस्टोलॉजी। अगला प्रश्न है, ऑप्टिकल फाइबर का उपयोग किसमें किया जाता है? एंडोस्कोपी में, एक्सरे तस्वीरों के लिए, कैट के लिए स्कैन में या अल्ट्रासाउंड स्कैन में। सोलहवां प्रश्न है, सही उत्तर आपका होगा एक्सरे तस्वीरों के लिए। अगला आपका प्रश्न है, पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ होती है? गुर्दे में, जिगर में, मस्तिष्क में या आंत में? सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, मस्तिष्क में। अगला है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? वाराणसी में, लखनऊ में, पटना में या इलाहाबाद में? सही उत्तर आपका होगा लखनऊ में। अगला आपका प्रश्न है, भाप से चलने वाली ट्रेन भारत में कब शुरू हुई थी? 1880, 1853, 1875 या 1867 में? भाप से चलने वाली ट्रेन भारत में कब शुरू हुई थी? सही उत्तर होगा 1880 में। अगला है, किस वर्ष में गांधी जी ने गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना की थी? 1923, 1920, 1917 या 1925? बीसवां प्रश्न है। सही उत्तर आपका होगा 1917 में। अगला प्रश्न, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई की नहर कौन सी है? भारत में सबसे बड़ी सिंचाई की नहर कौन सी? यमुना नहर, सरहिंद नहर, उच्च बाड़ी दोआब नहर या इंदिरा गांधी नहर? इक्कीसवां प्रश्न है। सही उत्तर होगा इंदिरा गांधी नहर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन रक्त के संचलन में मदद करता है? निम्नलिखित में से कौन रक्त के संचलन में मदद करता है? लिम्फोसाइटस, एरिथ्रोसाइटस, मोनोसाइटस या रक्त प्लेटस? बाईसवां प्रश्न है, सही उत्तर आपका होगा लिम्फोसाइटस। अगला है, जनसंख्या अध्ययन कहलाता है। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है साइनोग्राफी, डेमोग्राफी, जियोग्राफी या कार्टोग्राफी। तेईसवां प्रश्न है, सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, डेमोग्राफी। अगला प्रश्न, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? Camelus dromedarius, Homo sapiens, Capra aberrans, Hyrcus, Bicmus, pacus. सही उत्तर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, होमोसेपियंस। अगला है, वायु प्रदूषण का जैव सूचक किसे कहा जाता है? वायु प्रदूषण का जैव सूचक किसे कहा जाता है? लाइकेन को, शैवाल को, कवक को या मनी प्लांट को? पच्चीसवां प्रश्न है, तो सही आपका उत्तर होगा लाइकेन। इसी तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, जिससे कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे से हो सके। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि इस तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक आप पाते रहें। और इसके साथ साथ इस चैनल पर क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के विद्यार्थियों की भी तैयारी बहुत ही अच्छे से करवाई जा रही है। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।